हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपको सेंट एंजल्स ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से चैप्टर नंबर ट्वेल्व रीड कराएंगे। चैप्टर नेम है सर्वनाम, जिसको हम इंग्लिश में PRONOUN भी बोलते हैं। सर्वनाम क्या है? संज्ञा शब्दों के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, हम, तुम, आप, यह, ये आदि। सर्वनाम शब्द संज्ञा के बार-बार दोहराए जाने के दोष को दूर करके भाषा को अधिक प्रभावशाली और सुंदर बनाते हैं। ये शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं। अतः जरूरी है कि सर्वनाम शब्दों के प्रयोग से पहले संज्ञा शब्दों का प्रयोग किया जाए। जैसे सुमित पढ़ने में अच्छा है, वह अपनी कक्षा में प्रथम आता है। सर्वनाम के भेद, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं काइंड्स ऑफ PRONOUN। सर्वनाम के छह भेद हैं। फर्स्ट पुरुषवाचक, सेकंड निश्चयवाचक, थर्ड अनिश्चयवाचक, फोर्थ संबंधवाचक, फिफ्थ निजवाचक एंड सिक्स्थ एंड लास्ट प्रश्नवाचक। फर्स्ट पुरुषवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द बोलने वाला अपने लिए, सुनने वाले के लिए अथवा किसी अन्य व्यक्ति के लिए प्रयोग करता है, उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, हम, तुम, आप, वह आदि। पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के होते हैं। फर्स्ट उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम, सेकंड मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम, थर्ड अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। फर्स्ट उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग बोलने वाला अपने लिए करता है उन्हें उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं क्रिकेट खेलता हूँ। सेकंड मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम। बोलने वाला जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग सुनने वाले व्यक्ति के लिए करता है उन्हें मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे तुम भी तो कुछ कहो, आप भी हमारे साथ चलिए। थर्ड है अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। कहने वाला जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग अपने या सुनने वाले के अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति के लिए करता है उन्हें अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे वह कक्षा में प्रथम आई है, उन्होंने खाना खा लिया है।